हाँ तो भई क्या आल है सबके उमीद करता हूं सारे बढ़िया होगे और बढ़िया ही रहना पर आज आपका भई बढ़िया नहीं है मेरे को जुखाम है मेरे गला खराब है और चेस्ट में हलका हलका ड्राइनेस फील हो रहा है सर्दी की वेज़े से आज साल का आखरी दिन है आज यह सब चल जाएगा लेकिन कल साल का पहला दिन है तो कल अगर यह चीज रही तो फिर अच्छा नहीं लेकिन एक चीज बढ़िया हुई है कि आज बनी है आलो गोविम और आलो गोविम अपनी फेवरेट सबजी है तो नाश्ता करते हैं और नाश्ता करके देखते हैं क्योंकि चाही भी है ना आधे गले में अराम तो यह कर देगी और आज बाइक है स्कूर्टी सारी साइड में और पार्किंग पूरी खाली है भई आज हम सीधे यहां से क्रेटा निकालेंगे और बाहर भी कोई गाड़ी निखड़ी है तो सीधे गाड़ी निकल लेगे अरा आज के व्लॉग में आप यह ज़्यादा सुन लें मेरे मुझ से कि जुकाम खासी और हलत खराब है अगर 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 इस तो तो दिस इस दमोस्ट टेंजर एस रोड वारे मुझ से में जाता हूं टेली क्यूंकि इसमें सामने से भी गाड़ी आती यह एक रोड़ और इसी पर गाड़ी जाती और इसे वापिस भी आती है तो यह बड़ा डेंजरेस रण को बड़ा रिस्की हो जाता है यह ज़्या जाने के मतलब दो रस्ते और भी जाने के इसे में जा सकता हूं लेकिन भाई को खत्रों से खेलने की आदत है भाई आपको खत्रों का खिलाड़ी है मजाग कर रहा हूं दिस इस दे शॉर्टेस्ट वन तो मैं ऐसी ड्राइब कर रहा था तो मेरे को एक वड़ी फणी सी चीज याद आ गई मेरी एक वीडियो थी जो मैंने भी अपलोड करी थी यहां पर अपना जाकर आप पहले उसे देखना लेकिन पहले इस वाली वीडियो को देखना फिर जाके देखना तो उस वाली वीडियो पर मेरे एक फ्रेंड है मैं उसने मुझे कमेंट किया है कि आट सो भी घर पे ही ठोकी थी मैंने सोच आप लोगों से शेयर करता हूं वह स्टोरी फादर जो है उनकी पोस्टिंग होती है जगे-जगे तो जब हम आगरा में थे तो आगरा में मैं मैं होंगा कुछ 6-7 क्लास में तो बड़ा रिस्की भी होता था मतलब कोई बंदा ऐसा नहीं है जिसने मेरे को सिखाई हो मैंने खुद बाइक चलानी सीखी दिए थोड़ा असा कम दरता था चलाने से क्योंकि जब तक आपको पता नहीं होता चोट लगी कितनी है और कैसे लगती है दर्द क्या होता है तो और तो आइज क्या था आपका वा giàटी निकलना के कोशिश करता था तो शुरु में तो मुझे hier पता चलाता कि गारी श्टार्ट कैसे करते हैं और रेज कैसे तो मैं घर खड़ी रहती थी पारिंग में और बस स्टार्ट करके रेस देता रहता था यसी और उसमें बड़ा मजZA तो आपको भी पता होगा कि कितना मज़ा आता इस चीज में तो मैं स्टार्ट करके ऐसी रेस जित रहता था एक दिन मेरे अंदर बदानी क्या खुजली होई मैंने का आज इसको पार्किंग से बस बाहर निकालते हैं और फिर दुबारा अंदर कर देंगे क्योंकि कॉलोनी में तो मैं चलाओंगा नहीं अंकल लोग पापा हो कवर कर देंगे और फिर मेरी रात को वाट लगने वाली है मैं सोचा बाहर निकालते हैं तो बाई के आलत कराव है आज तो मैंने क्या करा स्टार्ट करी और बैग गेर डाला क्योंकि इतना बादा गेर कैसे डलते हैं मैंने बैग गेर डाला और बैग गेर डालते ही मैंने हलका सा क्लच छोड़ा तो गाड़ी धीरे धीरे पीछे जाने लेगी जितना इससा खाली था लिए ना मतलब बीच में थोड़ा ऐसे गाड़न टाइप का था वह इससा खाली था मतलब बीच में एक रैंप था वो रैंप सीधा था उसके बाद पीछे गेट था और जो गेट था उससे गाड़ी बहार निकल के सीधर रोड पे आ जाती थी तो मैंने हलकी हलकी पीछे करी में बस क्लेच भी हो द Daisy होड़ा एब अस लिए आधा और करते करते पीछे ले गया गाडी। किसि थोड़ा पहला क्योंकि outta था निकालने कि तो खीरा है। इस चीजी का था ईए द्धाक था क्योंकि आपस तो अ हुआ हैं। तो सोच रहे हैं चला लेंगे अच्छे से तो मैंने क्या करा मतलब एकदम घबरा गया और मेर से गाड़ी रुक नहीं रही और मैंने ब्रेक दवाने की जगे एक्सलेरेटर पर पैर दबा दिया बड़ी तेज और गाड़ी एकदम से पीछे गई और पिलर उखाड़ दिया ग ज्हटके मारके रुक गई वहां पर और रुकने के बाद मैं ऐसे बैठा हूँ है मैं को पता जल गया था मैंगा अब मेरी एकदम और सुनाये का मूं मि को बनाएगा फिर मंवी मुझे सुनाईंगी फिर अबिया बद घंड सीन होने वाला है लेकिन अची बाद है घरवालो किसी ने कुछ नहीं का उस टाइम हमारे पास थी मारूती शुजू की 800 वाइट कलर की और भाई क्या ही सीन था हुआ तो अब फाइनली पेंट अलमोस अब जगे हो चुका है वाल्स पे और सीलिंग पे भी वड़ी लग रहा न है यह भी सीलिंग अलमोस सारे होई गी को अमारी पेंट अलमोस भी आथे तो इसमें वैइयोड हैं मैख टाइक करना केशैऱ् से लिएयोड इंगान साता वाल्स लेखने तो इसमें कम्रे के कुछ अलगी है सब शुचन का लुग कर वाया है क्यूंकि इस कम्रे के कुछ अलगी ठोड़ इस कमरे का सीन थोड़ा आलग है, वो मैं आपको फिर किसी और दिन बताऊंगा, ये विचारा मेरा सोफा कम बैट पड़ा हुआ है, कितने टाइम से होगा है, इसकी तो आहालत ही खराब हो रखी है, बीन बैग की आहलत देगो, कैसे पड़ा हुआ है, ये मैंने लिया था, कि मैं इसमें शिफ्ट होने होला था, मैं सुझा था, सोफा कम बैड आराम से यहां लगाएंगे, यहां टेबल होईगी, और इसमें वर्स्टेशन टाइप का बढ़िया बन जाएगा, लेकिन, अब काम ही बर खताम हो जाए, तब इस कमरे की हालस उधारते है, बिचारा बीन मेरा भी फायता हो जाता है, मैं इसको बाहर निगाल लेता हूं तो इस पर एडिटिंग कर लेता हूं खाली टाइम में यहां पर और कर नहीं है, इनको देखते हैं सुझता हूं एडिटिंग कर ली जाए, तो इसके बाद भाई से व्लॉग वा इनी है, मतलब मेरी हालत खरा है, और मतलब ऐसा लग रहा है कि शायद रात को बुखार आ जाए, ना हो तो अच्छा है, यह फिंगर क्रॉस्ट, बाइद अवे, हैपी न्यू यह तो एव्रीवन और 2022 आने वाला है, और देखते हैं 2022 कैसा जाता है, जादा व्लॉग भी नहीं कर पा रहा हूं है, तो पा बाए, ट भी नहीं कर पा पा रहा है, तो एंप रहा है, दो एंप, बúa IO Day